हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आइए जाने सरकारी नौकरी अपडेट 2019। हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश एनएचएम स्टाफ नर्स भर्ती का रिजल्ट आ गया है। आप वेबसाइट पर रिजल्ट देख लें और वहीं पर मध्यप्रदेश पटवारी भर्ती परीक्षा के पांचवें चरण की काउंसलिंग होने जा रही है। काउंसलिंग कहाँ होगी, काउंसलिंग के लिए आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट ले जाने होंगे, उसकी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगा। तो चलिए देखते हैं पूरी खबर, पूरी जानकारी। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। 26 नवंबर 2019 का अपडेट है और इसी प्रकार की जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें। चलिए देखते हैं पटवारी भर्ती परीक्षा की पांचवें चरण की काउंसलिंग 26 नवंबर 2019 को अपडेट आया है। सरकारी नौकरी है और सरकारी नौकरियां बड़े मुश्किल से मिलती है, इसलिए आपको यदि पता नहीं है तो पाँचवें चरण की काउंसलिंग जिन भी अभ्यर्थियों की होगी वे वीडियो देखें और अपनी काउंसलिंग पूरी करें। अपर कलेक्टर शहडोल ने जानकारी दी है कि पटवारी भर्ती परीक्षा 2017 के पांचवें चरण की काउंसलिंग शहडोल जिले की प्रतीक्षा सूची में चयनित अभ्यर्थियों के सत्यापन एवं मूल दस्तावेजों का परीक्षण 15 दिसंबर 2019 को प्रातः साढ़े दस बजे से कार्यालय कलेक्टर के अधीक्षक भू अभिलेख शाखा कक्ष क्रमांक 30 में किया जाएगा। ध्यान रखिएगा, मैं आपको एक बार फिर से पढ़ के बता देता हूँ। अपर कलेक्टर शहडोल ने जानकारी दी है कि पटवारी भर्ती परीक्षा 2017 के पांचवें चरण की काउंसलिंग शहडोल जिले की प्रतीक्षा सूची में चयनित अभ्यर्थियों के सत्यापन एवं मूल दस्तावेजों का परीक्षण 15 दिसंबर 2019 को सुबह साढ़े दस बजे से कार्यालय कलेक्टर के अधीक्षक भू अभिलेख शाखा कक्ष क्रमांक 30 में किया जाएगा। ध्यान रखिए और यह एड्रेस आप नोट कर लें। काउंसलिंग में उपस्थित होने वाले अभ्यर्थियों को निम्न दस्तावेज की मूल प्रति स्वयं के द्वारा प्रमाणित संपूर्ण दस्तावेजों की छाया प्रति भी लाना होगा। स्नातक उपाधि की मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से जारी डिग्री, यदि आपने ग्रेजुएशन किया है तो उसकी आप ओरिजिनल तथा फोटोकॉपी ले जाएं। फिर आयु संबंधी प्रमाण पत्र, एज लिमिट, उसके लिए आप टेंथ की मार्कशीट ले जा लें, मूल प्रति एवं फोटोकॉपी। फिर जन्म प्रमाण पत्र, मूल निवासी प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निशक्त जनों हेतु निशक्तता का प्रमाण पत्र, भूतपूर्व सैनिक हेतु प्रमाण पत्र, निर्धारित प्रारूप में नोटरी द्वारा सत्यापित शपथ पत्र, शपथ पत्र का प्रारूप सीएलआर वेबसाइट अर्थात land record dot M P dot government dot in पर उपलब्ध होगा। आपको शपथ पत्र ले जाना होगा, अर्थात कोर्ट में जाएं आप, उसमें नोटरी बनवा लें, क्योंकि यह 2017 की परीक्षा थी।
तो उसके लिए आपको शपथ पत्र बनवाना ज़रूरी होगा। यह तुरंत बन जाता है, तीस से चालीस रुपये लगता है नोटरी बनवाने में। आप वहाँ पे बता दें कि हम पटवारी भर्ती परीक्षा 2017 की काउंसलिंग देने जा रहे हैं, तो वे आपके लिए शपथ पत्र बना देंगे। शपथ पत्र का प्रारूप आप website land record dot M P dot government dot in पर भी देख सकते हैं। ठीक है, मैं इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उसका प्रारूप वहां से ले सकते हैं। ठीक है जी। तो अब दूसरी बात करेंगे हम, मध्यप्रदेश एनएचएम स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा का रिजल्ट घोषित हो चुका है। 25 नवंबर 2019 को जानकारी मिली है। आप वेबसाइट पर भी इसका रिजल्ट देख सकते हैं। मैं दोनों वेबसाइट का रिजल्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से आप अपना रिजल्ट देख लें। ठीक है, प्रदेश की राजधानी भोपाल से जानकारी आई है, नेशनल हेल्थ मिशन मध्य प्रदेश के लिए आयोजित हुई स्टाफ नर्स भर्ती परीक्षा 2019 का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। उम्मीदवार नेशनल हेल्थ मिशन की आधिकारिक वेबसाइट या फिर एमपी ऑनलाइन परीक्षा परिणाम में देख सकते हैं अपना रिजल्ट। जारी हुई प्रावीण्य सूची के अनुसार तेरह हज़ार छः सौ सात उम्मीदवार इस परीक्षा में पास हुए हैं। ठीक है, हजारों उम्मीदवारों ने परीक्षा दी थी, लेकिन उसमें तेरह हज़ार छः सौ सात उम्मीदवार ही पास हुए हैं। अब आगे क्या होगा उसके बारे में जानते हैं। मेरिट लिस्ट में आए उम्मीदवारों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा, अर्थात काउंसलिंग होगी। इस प्रक्रिया में उनके द्वारा परीक्षा फॉर्म के साथ संलग्न के साथ लगाए गए डॉक्यूमेंट का ओरिजिनल प्रमाण पत्रों के साथ मिलान किया जाएगा। अर्थात जो आपने फॉर्म भरते समय डॉक्यूमेंट सबमिट किए थे वे सारे डॉक्यूमेंट ओरिजिनल ले जाने होंगे और सत्यापन में जाने के बाद नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। भर्ती परीक्षा का नोटिफिकेशन 28 अगस्त 2019 को जारी किया गया था। इस परीक्षा का आयोजन 1 अक्टूबर 2019 को किया गया था। 5 अक्टूबर 2019 को इसकी आंसर की जारी की गई थी, जिसके बाद से ही परीक्षार्थी रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे। अब यह इंतजार खत्म हो गया है। आप वेबसाइट पर जाकर के अपना रिजल्ट, अपनी मेरिट सूची देख सकते हैं। एनएचएम भर्ती परीक्षा परिणाम कहाँ से देखें उसके बारे में मैं जानकारी देता हूँ। अगर आप एनएचएम एमपी परीक्षा का रिजल्ट देखना चाहते हैं तो W W W dot M P online dot government dot in पर भी जाकर के देख सकते हैं, या वेबसाइट के होम पेज पर view download merit list for staff nurse post recruitment under N H M two thousand nineteen की लिंक पर क्लिक कर लें तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा। ठीक है, जिसके बाद आपके सामने लिस्ट की पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगी। इसमें आप अपना रोल नंबर देख सकते हैं, या फिर एनएचएम की वेबसाइट उस पर भी आप जाकर के अपना रिजल्ट देख सकते हैं। आपको वहाँ पे पूरी रिजल्ट की पीडीएफ मिल जाएगी। तो इस प्रकार से जानकारी थी। सरकारी नौकरियों से संबंधित दो बड़े अपडेट थे। यदि आपको अपडेट पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।